मेरा बोट मेरा देश इससे हम एक सशक्त और अपनी मनचाही सरकार बना सकते हैं मतदान होने के चलते ये ना समझें कि ये किवल छुट्ती का दिन है बलकि ये हमारे लोकतनत्र की मजबूती की नीव रखने का और पांस साल के लिए देश का विकास करने वाली सरकार के लिए एहम है इसलिए हम सभी को मतदान कर सही उम्मीदवारों का चुनाओ जरूर करना चाहिए इसके लिए हम निर्वाचन आयोग की वेफसाइड भी देख सकते हैं उनके एप्लिकेशन भी देख सकते हैं एप्लिकेशन और वेफसाइड की माध्यम से हमें ये जानकारी मिल सकती है कि हमारे लोकसभा छेतर या विधान सभा छेतर से कौन-कौन से प्रत्यासी चुनाओ में खड़े हुए हैं उनका इतिहास कैसा है उनका अपराधिक रिकॉर्ड कैसा है अन्य जानकारी भी उनके बारे में हमें निर्वाचन आयोग द्वारा मिल जाती है इससे हमें ये तैकरने में मदद मिल सकती ही कौन सा प्रत्यासी हमें चुनना चाहिए जो हमारे छेत्र के लिए हमारे राज्य के लिए और हमारे देश के विकास्त के लिए उपयोगी सावित होगा तो आप सभी वोट जरूर करें और सही प्रत्यासी चुनकर ही करें और अब सुनते हैं कुछ जागरूक मतदाताओं के संदेश मैं देवेंदर काशिव धार जिला से लोकतंत्र के इस महा कुम्भ में देश्व प्रदेश के सभी युवा, महिला और वरिष्ट मतदाताओं को अपनी कुछ मौलिक पंक्तियों के माध्यम से आकाश्वाणी के इस गौरोमाई मंच से अपील करता हूँ कि वे अपने परिवार, अपने मीत्र, अपने अडोस-पडोस अत्वा समस्त सामाजिक बंधु बांधों के साथ मद्दान के इंदर पर जाकर अपने एक वोट की आहुती इस महायग्य में अवश्च दे और विश्व मंच पर अपनी उंगली में लगे निशान से भारत के लोकतंत्र की ताकत को दर्शाएं तो प्रस्तुत है मेरी कुछ मौलिक पंक्त्या विचित्र किन्तु सत्य है कहे मुझे ये गर्व है भेद ही नजश्ण है पर वलोकतंत्र है वोट का निशान है महामंत्र ये याद है चमग गण की भाल है वही लोकतंत्र की शान है जात है नवर्ग है राष्ट जिसका धर्म है गड़े वो विकास है राष्ट धर्म ही मुकाम है मिले सुने कहे सभी करे वही जो मन कहे विचित्र किन्तु सत्य है कहे मुझे ये गर्व है भेद ही नजश्ण है पर वलोकतंत्र है अमीट स्याहा का निशान है लालित जिसकी ढाल है हर किसी को भान है वोट उसका मान है विजित्र किन्तु सत्य है कहे मुझे ये गर्व है भेद ही न जश्न है परवलोक तंत्र है गाव की चुपाल से संसदी से आसी नहें रुके नहीं जुके नहीं वो देश का गंटंत्र है सम्विधान जिसका ग्रंथ है निशान उसका शस्त्र है निर्भैता उसका अस्त्र है कागच कलम्न दवात है उंगली पर स्याहा निशान है विचित्र किन्तु सत्य है कहे मुझे ये गर्व है भेदही नजश्न है पर्वलोक तंत्र है जहिन सभी मित्रों को मेरा नमस्कार मेरा नाम सौरव रगुंसी है मैं अटल विहारी वाचपेई भारतिय सूचना प्रवद्रगी की संस्थान ग्वालियर के कंप्यूटर साइंस विभाग में एक सोधचात्र हूं आगामी लोकसभा चुनाओं के संदर्भ में मैं आप से कुछ कहन चाहता हूं हमारा देश भारत हम सभी को अत्यंत्य प्रिय है हमारे देश का लोकतंत्र विश्व के पुरातन लोकतंत्र में से एक है चुनाओं की प्रक्रिया लोकतंत्र का आधार होती है एक करतव्य परायण नागरिक के रूप में हम सभी को इस प्रक्रिया में अपना यो कर चुनाओं की प्रक्रिया में अपनी सहभागिता निश्चित करनी चाहिए आप सभी से निवेदन हैं कि अपने छेत्र एवं देश के समगर विकास के लिए आगामी लोकसभा चुनाओं में वोट अवश्य दें धन्यवाद अपनी नगरी का निर्मान करे हम समस्याओं का समधान करे हम यही वत्त है यही अपनी शक्ती वोट देंगे तो यही देश बक्ती देश मिरी देश मिरी मेरी जान है तू देश मिरे देश मिरी मेरी शान है तू मैं रिनो टोपो होश्यागाबाद मद्धिप्रदस से बोल रही हूँ मैं आप सभी से अनुरोध करना चाहती हूँ कि आप लोग सभी बोट देने जरूर जाए और अपने सभी अडोसी पडोसी दोस्त सभी को बोट देने के लिए जागरूत करे इसलिए क्योंकि हम इस बोट के द्वारा ही अपना सचा कैंडिडेट चुन सकते हैं और सचे कैंडिडेट से हम अपनी सोसाइटी को अच्छा बना सकते हैं तो हम जो अपनी शिकायते लाते हैं कि हमारे पास ये नहीं है ये नहीं हो रहा है अगर हम सचा कैंडिडेट चुनते हैं तो इस शिकायते हमारे ही द्वारा ठीक की जा सकती है इसलिए मैं सभी से अनुरोद करती हूँ कि वो बोर्ट देने जरूर जाए अपने दोस्तों को लेकर जाए अपने माता पिताओं अपने भाई बहनों सभी से अनुरोद करें कि ये सभी बोर्ट देने जाए धन्यावाद अरी लोग तंत्रे मजबूत बने, जब सुब की होगी भागी तारी, अरी सब माई बहिन भाव जाई ती भी, अरी होवे हिसे दारी पढ़े लिखे युवा वर्ग, तुम भी अब जागो, अरे चुनाव मैं वोट करो, जिम्मेदारी से ना भागो, अरे जागो अरे जागो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सौरव है, मैं बद्यपरदेश के रिवा जिले का निवासी हूँ और आपको ये बताना चाहता हूँ, कि वोट देना सिर्फ एक अधिकार नहीं, लोकतंतर का एक मुलभूत स्तम्ब है जैसा कि हम जानते हैं कि भारतिय समिधान में नहीत, मौलिक अधिकारों की सुरक्षा और सरक्षण में मद्दान महत्पूर्ण भूहिमका निभाता है इसलिए चुनावों में सक्री रूप से भाग लेकर नागरिक ये सुनुचित कर सकते हैं कि उनकी अवाज सुनी जाए और बोलने अभिवक्ति, धर्म और समानता की सुतंतरता कि उनके अधिकारों की रक्षा की जाए भारात देश अपने जीवन्त लोक्तंत के लिए प्रसिद्ध है जो अपने नागरिकों की सक्री भागिदारी पर पनपता है मद्दान, शमावेशिता, धर्म निर्पेक्षिता और समाजिक न्याय की लोकतांतरिक मूलों की रक्षा करता है जो देश की पहचान का एक अभिन अंग है साथ ही किसी भी देश या प्रदेश का विकास वहां के नागरिकताय करते हैं यह तब ही होगा जब हम इमानदारी से अपनी स्वक्ष सरकार को चुनेंगे हमें मद्दान में बढ़ चरकर हिसा लेना चाहिए साथ ही परिवार के बुजुर्गों को भी बूह तक ले जाना चाहिए मद्दान हमारा अधिकार है इसका प्रियोग करना हर मद्दाता का अधिकार है इसका प्रियोग करना हम मद्दाता कार में नतिक करता वे है इसलिए हम मद्दान कर दूसरों को भी प्रिदित करने इससे देश के विकास में हमारी भागिदारी होगी हमारी जिम्मेदारी यह भी है कि हमारा जन प्रतिनेदी ऐसे विक्त को चुने जो इमानदार एवां सक्ष छवीगा हो जनता के हितों के लिए पूरी इमानदारी से कार कर पाए प्रत्येक मत दाता जागरूख होगा तभी लोकतंत्र स्वस्त बनेगा धन्यवाद मैं अरुण कॉनर जैस्वाल कटनी मत प्रतिस से बोल रहा हूँ जैसा कि हम जानते हैं कि कुछी दिनों बाद अपने मत प्रतिस में चुनाओ होने जा रहे हैं हम सभी नागरिकों का कर्तव है कि अपने इस समिधान द्वारा दिये गए महत्तपूर्ण अधिकार का उपयोग करें और अधिक से अधिक उपयोग करें और उना चाहिए कि हम खुद तो करें और अपने साधिक पुरे परिवार और पूरे अपने समाज और अपने पूरे मुहले को प्रेरित करें कि वो भी घरों से निकल कर मद्दान करने जाएं जिससे कि ये लोकतंत का पर्व सफलता पूर्वक संपन हो सके और सभी लोग की इस सरकार में भागिदारे सुने सिस्थ हो सके यही सबसे मेरी प्रात्ना है बहुत बहुत धिन्यवाद देश को गती मिलती है मतदान से भारती लोकतंत्र में यह प्रवधान है सभी तरह विभेदों को एकता में देखने का सुक है जाती धर्म भासा संस्कृति आचार बिवहार उच नीच तमाम विभनताओं के बावजूद सब को मतदान के रूप में एक ही गिना जाता है इसलिए देश का प्रतेक नागरिक देश के लिए अत्यंत महत्त पूरण है इसलिए अपना मतदान देश के सतत उन्नती के लिए यतोचित प्रतियों निधियों को चुन कर सरकार में लाएं तथा अपने समाज के लिए तथा अपने देश के लिए विकास का पत प्रसस्त कर जिससे हम अपनी भावी भविस्ट को अंधेरे से उजाले की ओर ले जाते हैं तो शुरताओं में सभी मतदाताओं से अपील करता हूँ कि सभी लोग अपने अपने घरों से हर हाल में बाहर निकल कर अपना वोट जरू डालें हर मतदान के इंदर पर 100% मतदान का हमारा लच होना चाहिए बीरा बोट बीरा देश